नमस्कार स्वागत है आपका हमारे चैनल नेक्स नाइन स्प्रीचुल में और मैं हूँ आपके साथ आर्टी से वैसे तो ये बात किसी से छुपी नहीं है कि कभी-कभी हमारे जिन्दगी में चीजे एक साथ बदलती हुई नजर आती है कभी लाप तो कभी नुक्सान होने लगता है ये सब जिन्दगी का लेखा जोखा है इन परिस्तितियों में हमें कभी घबराना नहीं चाहिए और इनसे कभी परिशान होने की जूरत नहीं है बलकि इनसे सबक लेने की जूरत है और आज हम आपको उन राशियों के बारे में बताने जा रहे हैं जिने अब 4, 5 और 6 अगस्त को मनचाहा लाब मिलने वाला है बता दें आपको जोतिश के ग्याता बता रहे हैं कि अब बहुत जादा शांदार योग भी बनता हुआ दिख रहा है जिसमें इन राशियों का उधार हमेशा के लिए हो जाएगा ये तो आप जानते ही हैं कि हमारे जीवन में कई बड़े बदलाव आते हैं इन बदलावों का मुख्य कारण हमारी कुणली के ग्रह होते हैं ग्रहों में बदलती चाल ही हमें नकाम बना देती है और अगर इनी ग्रहों की चाल हमारे अनुकूल हो तो ये हमारी जंदगी भी बता देती है अच्छा बुरा समय अक्सर सब किसी के हर किसी के साथ ही आता है आपको बताएं तो बच्चों की ओर से इन राशी वालों को सुख़द अनुभूती की प्राप्ती होने वाली है जरूर होगा कल्यान होने से इनका कोई नहीं रोग सकता चलिए अब जाते जाते आपको बताते हैं कि वो कौन सी तीन राशिया हैं वो राशिया हैं मेश, धनू, कन्या रोजाना अपनी राशियों पर अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल नेक्स्टनाइन स्प्रीच्ट्वल को सब्सक्राइब करना ना भूले और धर्म अध्यात्म रहस्य से जोड़ी जानकारी पाने के लिए देखते रहें नेक्स नाय स्प्रीचुल